नमस्कार, अपन jharkhand देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ रश्मि श्रीवास्तव। पूर्व मुख्यमंत्री और भाजपा विधायक दल के नेता बाबूलाल मरांडी ने मुस्लिम तुष्टिकरण को लेकर हेमंत सरकार पर हमला बोला है। अपने ट्विटर अकाउंट पर उन्होंने दो दो ट्वीट कर सरकार को निशाने पर लिया है। अपने ट्वीट में बाबूलाल मरांडी ने लिखा है कि पहले रविवार के बदले स्कूलों में शुक्रवार जुम्मे की छुट्टी, फिर हाथ जोड़कर प्रार्थना की पद्धति को बंद करवाना और अब पलामू के उनचास सामान्य स्कूलों को शिक्षकों ने अपने मन से उर्दू स्कूल बना दिया। सरकार भी इन शिक्षकों को उर्दू स्कूल के नाम पर ही वेतन निर्गत कर रही है। वहीं दूसरे ट्वीट में बाबूलाल ने लिखा है कि यह सब कुछ सुनियोजित तरीके से हेमंत सोरेन की तुष्टिकरण की जिहादी मानसिकता की सरकार ने दूरगामी लक्ष्य को ध्यान में रखकर किया जा रहा है। यह कोई संयोग नहीं बल्कि एक ऐसा प्रयोग है जिससे jharkhand और jharkhand के मूलवासी आदिवासी गैर आदिवासी का अस्तित्व समाप्त हो जाएगा। और इस खबर पर ज्यादा जानकारी के लिए jharkhand से हमारे news कोऑर्डिनेटर मनोज जुड़े हुए हैं। मनोज, एक बार फिर से बीजेपी का ये आरोप है कि पलामू के जो उनचास स्कूल है वहां पर अब हाथ जोड़कर प्रार्थना नहीं करवाई जा रही है और जिहादी मानसिकता की जो बात है वो अब बीजेपी की तरफ से कही जा रही है। किस तरह से देख रहे हैं इस पूरे मामले को?
देखिए रश्मि, अगर हम बात करेंगे बाबूलाल के इस ट्वीट का तो हम पिछले कुछ महीनों से लगातार देख रहे हैं कि स्कूलों को जिस तरीके से उसका नाम को बदल दिया जा रहा है, उसका नाम उर्दू में लिख दिया जा रहा है, उसमें उर्दू जोड़ दिया जा रहा है कि वो उर्दू स्कूल है एक सामान्य स्कूल को, और उसके बाद जो है छुट्टी का दिन जो है उसको बदल करके रविवार की जगह पे शुक्रवार को कराया जा रहा है। ये बातें जो है पिछले दिनों संज्ञान में आई, इसको लेकर के विधानसभा में भी हंगामा हुआ और उसके बाद सरकार पर लगातार विपक्षी दल जो है, प्रमुख विपक्षी दल बीजेपी की तरफ से हमला होता रहा है। खास करके अगर हम ये बात करेंगे तो ये जो है जामताड़ा में मामला सामने आया था, उसके बाद लोहरदगा और फिर गिरिडीह में भी मामला सामने आया था। अभी जो ताजा मामला है जिसको लेकर के बाबूलाल ने ट्वीट किया है, यह मामला आ रहा है पलामू से, जहां उनचास स्कूलों में जो है उसमें उर्दू शब्द जोड़ दिया गया है, अब वो उर्दू स्कूल बना दिया गया है वहां के शिक्षकों ने। इतना ही नहीं, उसमें जो शिक्षक है उनका वेतन भी उर्दू स्कूल के नाम पे होने लगा है। तो इसी को लेकर के पूर्व मुख्यमंत्री जो है बाबूलाल मरांडी, उन्होंने सरकार पर हमला बोला है और कहा है कि एक जो है ये अचानक से या इस तरीके से जो है एक घटना नहीं है, बल्कि ये एक सुनियोजित तरीके से किया जा रहा है। इसके पीछे कई लोग जो हैं जुड़े हुए हैं और उसमें सीधे सरकार पर हमला किया है कि ऐसे लोगों के जो है जो है जिहादी मानसिकता से जुड़े हुए जो लोग हैं उनको एक तरफ से कहा जाए सरकार का संरक्षण मिल रहा है, क्योंकि अगर इस तरीके से ये लगातार होता रहा तो यहाँ की डेमोग्राफी गड़बड़ा जाएगी और आने वाले दिनों में जो आदिवासी है, मूलवासी है या गैर आदिवासी जो यहाँ पे हैं उनका अस्तित्व खतरे में पड़ जाएगा। तो एक तरह से कहा जाए इसको लेकर के जो है सियासत जो है काफी तेज है, वार पलटवार होता रहा है इसको लेकर के। जेएमएम की तरफ से अगर करेंगे तो जेएमएम की तरफ से भी लगातार जो इस तरह की जब बातें सामने आती है तो उसको लेकर के जवाब दिया जाता है। अब देखना होगा कि आज जब बाबूलाल का ये दो ट्वीट आया है इसको लेकर के जेएमएम का रुख क्या होता है, जेएमएम के नेता जो है इसको लेकर के क्या कुछ कहते हैं। लेकिन इतना जरूर है कि इस तरह की जो घटनाएं हैं वो लगातार सामने संज्ञान में आ रही है और इसको लेकर के सरकार और विपक्ष के बीच जो है एक तरह से कहा जाए सियासी जंग जो है स्कूलों को उर्दू स्कूल बनाए जाने को लेकर के चल रहा है। जी रश्मि।
जी, अब मनोज, इससे पहले भी इस तरह की जो खबरें हैं वो देखने को मिली थी और उस वक्त ये भी कहा गया था कि इस पूरे मामले को लेकर कार्रवाई की जाएगी, जांच कमेटी बैठाई जाएगी और जांच किए जाएंगे। उन सारी चीजों का क्या हुआ आखिर?
देखिए रश्मि, अगर हम बात करेंगे जब ये पहली बार जामतारा में मामला सामने आया और दूसरे कई जिलों में भी ये सामने आया तो जो शिक्षा मंत्री है उन्होंने इसे गंभीरता से लिया और जांच कराने की बात कही थी और 300 से अधिक स्कूल इस तरह के सामने पाए गए थे। उन स्कूलों को पत्र लिख करके उसके नाम को सही करने और रविवार की जगह शुक्रवार को, शुक्रवार की जगह रविवार को छुट्टी करने का जो है निर्देश दिया गया कि ये बर्दाश्त नहीं किया जाएगा, सरकार की तरफ से ये किया गया। हालांकि अगर हम कहेंगे तो जो कांग्रेस के जो विधायक इरफान अंसारी थे उन्होंने भी इसको लेकर के जो है अब सामने आए थे और उन्होंने कहा था कि अगर ऐसा कुछ हो गया वहां पे अगर ज्यादा लोग हैं तो इसको लेकर के बबेला क्यों मच रहा है। तो एक तरह से कहा जाए तो सत्ता और विपक्ष के बीच में कई ऐसे लोग जो हैं जो आमने सामने में है इस चीज को लेकर के। जहां तक सरकार की बात है, सरकार के स्तर पर इसे सुधारने की कोशिश लगातार की गई है। हालांकि जैसा कि मैंने अभी बताया कि जो शिक्षा मंत्री है उन्होंने कहा कि ये चीज गलत है और उसको दुरुस्त करने का जो निर्देश जो है जिला के पदाधिकारी को, जो डीसी है, जो उपायुक्त है, उनको दिया गया था, शिक्षा विभाग को दिया गया था कि जो इन सारे चीजों को सही करे और इस तरह की अगर कवायद अगर चलती है आगे तो ऐसे लोगों पे, ऐसे जो वहाँ स्कूल के जो शिक्षक है, जो जो।
जी। जी शुक्रिया मनोज तमाम जानकारी के लिए।